हेलो दोस्तों, मैं मोहम्मद सरफराज, मेरे YouTube channel e learning with Durgesh में आपका स्वागत है। आज हम भारत भूगोल सीरीज में भारत के भौतिक प्रदेश और भौतिक प्रदेश से संबंधित जो प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं उस पर हम चर्चा करेंगे। तो चलिए हम शुरू कर चलिए देखते हैं कि कैसा प्रश्न है। चलिए, पहला प्रश्न है, भारत विभाजित है। तो जो भारत है वह चार प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित है। उत्तर में हिमालय पर्वत, हिमालय के दक्षिण में गंग, बृहद गंगा के मैदान, गंगा के दक्षिण में प्रायद्वीपीय भारत का पठार और प्रायद्वीपीय भारत के पूर्व और पश्चिम में घाट। आगे हम देखते हैं तो अगला प्रश्न है, हिमालय की रचना समानांतर वलय श्रेणियों में हुई है, इसमें प्राचीनतम श्रेणी है। तो जो बृहद हिमालय है वह बृहत्तम श्रेणी है और जो प्राचीनतम श्रेणी है वह बृहद हिमालय श्रेणी है, क्योंकि इसकी रचना सबसे पहले हुई, फिर इसके बाद लघु हिमालय और शिवालिक श्रेणी की रचना हुई। आगे हम देखते हैं लघु हिमालय स्थित है। तो जो लघु हिमालय है वह शिवालिक और महान हिमालय के मध्य में स्थित है। आगे देखते हैं उत्तर भारत में उत्तर भारत में उत्तर पश्चिम हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को कहा जाता है। तो उस मैदान को हम भावर के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है, पूर्वी हिमालय की तुलना में ट्री लाइन का ऊंचाई मान पश्चिम हिमालय में होता है। तो जो पश्चिम में इसका मान होता है वह कम होता है। ग्रेट हिमालय की ऊंचाई 8848 मीटर है। महान हिमालय की औसत ऊंचाई इकसठ सौ किलोमीटर है, सॉरी इकसठ सौ मीटर है, जबकि इसकी सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है, जिसकी ऊंचाई 8848 मीटर है। माउंट एवरेस्ट स्थित है तो माउंट एवरेस्ट नेपाल में स्थित है, जहां पे इसे सागर माथा के नाम से जानते हैं। विश्व में इसे माउंट एवरेस्ट तथा तिब्बत में इसे चोलोलुंगमा के नाम से जाना जाता है। भारत की सर्वोच्च चोटी है तो भारत की सर्वोच्च चोटी केटू गॉडविन ऑस्टिन है, जो काराकोरम श्रेणी में है और वर्तमान समय में यह पाक अधिकृत कश्मीर में है। नंदा देवी चोटी भाग है तो नंदा देवी चोटी कुमायूं हिमालय का भाग है। अक्साई चीन का भाग है तो लद्दाख का पठार जो है वही अक्साई चीन का भाग है। गुरु शिखर स्थित है तो गुरु शिखर राजस्थान राज्य में है, जो अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई 1722 मीटर है। आगे देखते हैं सेवा राय की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है तो सेवा राय की पहाड़ियाँ तमिलनाडु में पूर्वी घाट पर स्थित है।
चलिए आगे हम देखते हैं। गोसाई थान कामेट नंदा देवी त्रिशूल पर्वत शिखरों में से एक भारत में अवस्थित नहीं है। तो जो गोसाई थान है वह भारत में स्थित नहीं है। इसके अलावा थान, कामेट, नंदा देवी, त्रिशूल ये सभी भारत उत्तराखंड में स्थित है। आगे देखते हैं हम, ट्रांस हिमालय मूलतः खंड है, तो यह यूरेशियन प्लेट का खंड है। जो ट्रांस हिमालय है यूरेशियन प्लेट का खंड है। भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू गाडविन ऑस्टिन स्थित है, तो यह काराकोरम श्रेणी में वर्तमान समय में पीओके पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में स्थित है। आगे हम देखते हैं तो यहाँ हम देखेंगे हिमालय के प्रमुख चोटी शिखर उनकी ऊंचाइयाँ। तो सबसे भारत की सबसे ऊंची चोटी, विश्व की सबसे ऊंची चोटी और हिमालय की भी सबसे ऊंची चोटी है वह है माउंट एवरेस्ट। इसकी ऊंचाई आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर है और यह नेपाल में स्थित है। हिमालय की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा है, जिसकी ऊंचाई पचासी सौ अंठानवे किलो सॉरी मीटर है और यह सिक्किम में स्थित है। कंचनजंगा माउंट एवरेस्ट की दूसरी लेकिन भारत की सबसे ऊंची चोटी है, याद रखिएगा। कंचनजंगा माउंट एवरेस्ट की दूसरी, विश्व की तीसरी और भारत की पहली सबसे ऊंची चोटी है। क्योंकि यदि हम विश्व की तुलना में बात करें, यदि हम हिमालय को छोड़ दें तो विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है, दूसरे स्थान पे केटू का नंबर आता है, तीसरे पे आपका आएगा कंचनजंगा और पहले आपका आएगा माउंट एवरेस्ट। तो ये विश्व की तुलना माउंट एवरेस्ट हो गया, दूसरे स्थान पे केटू हो गया, तीसरे पे कंचनजंगा हो गया। यदि हिमालय की बात करें तो पहले पे माउंट एवरेस्ट होगा, दूसरे पे कंचनजंगा होगा। और भारत की बात करें तो कंचनजंगा भारत की, अगर हिमालय में भारत की सबसे ऊंची चोटी तो कंचनजंगा है। भारत की सबसे ऊंची चोटी तो भारत की सबसे ऊंची चोटी गाडविन ऑस्टिन केटू है। आगे हम देखते हैं तीसरे नंबर में मकालू है, जिसकी ऊंचाई आठ हज़ार चार सौ इक्यासी मीटर है, ये नेपाल में है। चौथे नंबर पे धौलागिरी है, इसका ऊंचाई आठ हज़ार एक सौ बहत्तर, ये नेपाल में है। पांचवें पे नंगा पर्वत है, जिसकी ऊंचाई आठ हज़ार एक सौ छब्बीस मीटर है और ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। इसके बाद देखते हैं अन्नपूर्णा आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस उत्तराखंड में है। फिर नामचा बरवा है, बद्रीनाथ है, त्रिशूल, नीलकंठ, केदारनाथ। आपको हमारे टेलीग्राम ऐप में यह पीडीएफ भेज दिया जाएगा, यहाँ से आप ये डाटा लिख सकते हैं। चलिए अब आगे हम देखते हैं। आगे है लद्दाख पर्वत, लद्दाख पर्वत श्रृंखला, लद्दाख पर्वत श्रृंखला का सर्वोच्च शिखर है, तो राकापोसी लद्दाख श्रेणी का सबसे ऊंची चोटी है। तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को जानते हैं, तो तिब्बत में सांगपो के नाम से हम ब्रह्मपुत्र को जानते हैं। गंगोत्री, गंगोत्री हिमनद स्थित है, तो यह कुमायूं हिमालय में स्थित है। नाथुला एवं जलेब दर्रा अवस्थित है, तो नाथुला एवं जलेब दर्रा सिक्किम में स्थित है। यहाँ पे कुछ वो दिए गए हैं। ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए हमारे इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर टेट CTET संबंधी ऑनलाइन क्लासेज उपलब्ध है।
चलिए आगे देखते हैं हम। मध्य और महान हिमालय के बीच खुली जगह को कहते हैं तो उसे हम घाटी के नाम से जानते हैं। पश्चिम में कश्मीरी घाटी तथा पूर्व में काठमांडू की घाटी है। बीच में आपको कुल्लू और कांगड़ा की घाटी भी मिलेगी। हिमालय की सबसे बाहरी एवं नवीनतम श्रेणी कही जा सकती है। तो हिमालय की सबसे बाहरी एवं नवीनतम श्रेणी शिवालिक हिमालय अथवा उप हिमालय को कहा जाता है। चुंबी घाटी स्थित है। तो चुंबी घाटी सिक्किम में स्थित है। यह महान हिमालय और लघु हिमालय के मध्य स्थित है। आगे देखते हैं हम, कश्मीर की घाटी तथा डल झील अवस्थित है। तो कश्मीर की घाटी और डल झील बृहत हिमालय एवं पीर पंजाल के बीच में स्थित है। बृहद हिमालय मध्य हिमालय अलग होता है। तो यह main central thrust main main central thrust द्वारा यह अलग होता है। आगे हम देखते हैं, मध्य एवं शिवालिक हिमालय के बीच पाया जाता है। तो मध्य एवं शिवालिक हिमालय के बीच मुख्य सीमंत दरार पाया जाता है। आगे देखते हैं हम, काली नदी सहायक है। तो काली नदी घाघरा की सहायक नदी है। फूलों की घाटी स्थित है। तो कुमायूं हिमालय में फूलों की घाटी स्थित है। लोकटक झील स्थित है। तो मणिपुर में लोकटक झील है। हिमालय की सबसे बड़ा ग्लेशियर ससाइमी है। यह एक सौ अट्ठावन किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। आगे देखते हैं हम, पर्यटक स्थल मसूरी, नैनीताल, रानीखेत, अल्मोड़ा और दार्जिलिंग यह मध्य हिमालय में स्थित है। श्रीनगर को गिलगित से जोड़ने वाला दर्रा बुर्जिल दर्रा है। और जवाहर सुरंग स्थित है तो ये बनिहाल दर्रे में स्थित है। मध्य हिमालय की दक्षिणतम श्रेणी धौलाधर पूर्व में मानी जाती थी तो ये महाभारत श्रेणी के नाम से जानी जाती है। सियाचिन और हिस्पर दर्रे स्थित है तो सियाचिन और हिस्पर दर्रे बृहद हिमालय में स्थित हैं। सिंधु नदी घाटी विस्तृत है, यह जास्कर और लद्दाख श्रेणियों के मध्य से होकर बहती है। हिमालय की तीन श्रेणियों को सतलज नदी जिस गार्ज द्वारा विच्छेदित करती है उसे कहते हैं तो ये शिपकिला गार्ज है। जम्मू कश्मीर मार्ग गुजरता है तो जम्मू कश्मीर जो मार्ग है वह बनिहाल दर्रे से होकर गुजरता है। कुल्लू घाटी अवस्थित है तो कुल्लू घाटी धौलाधर और पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के बीच में स्थित है। कोरी निवेशिका किस पर स्थित है? तो कोरी निवेशिका कच्छ के रण में स्थित है।
शांत घाटी अवस्थित है तो शांत घाटी केरल में स्थित है। भारत और चीन के मध्य व्यापार बढ़ाने के लिए पुनः खोला गया दर्रा तो यह दर्रा नाथुला दर्रा है। आगे हम देखते हैं, एलिफेंट एलिफेंट दर्रा अवस्थित है तो यह भारत के केरल राज्य में स्थित है। भारत में उपबंध पूरा चुंबकीय परिणाम के संकेत मिलते हैं कि भूकाल में भारतीय स्थल पिंड खिसका है तो यह उत्तर को, यह जो खिसका हुआ भाग है यह उत्तर में खिसका हुआ है। भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक विका एक विशाल भूखंड का भाग था जिसे हम गोंडवाना लैंड और अंगारा लैंड के नाम से जानते हैं। भारत के अतिरिक्त महाद्वीपीय पर्वत निर्मित हुए पैलियोजोइक महाकाल में, मतलब इस प्रश्न का मतलब है भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत कहाँ निर्मित हुए, तो यह पैलियोजोइक महाकल्प में। तो ये आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे और भारत के भौतिक प्रदेश के बारे में जानेंगे। यदि इसे आप और विस्तार से जानना चाहते हैं तो आप हमारे YouTube channel e learning with Durgesh पे जाएं। वहाँ पे आपको एक प्लेलिस्ट में जाने के बाद भारत भूगोल की एक सीरीज मिलेगी, उसे खोलकर आप देख सकते हैं। उसमें अलग-अलग पर्वतों, अलग-अलग पठारों का अध्ययन किया गया है, जिसे पढ़कर आप काफ़ी अच्छे से इसे समझ सकते हैं। Thank you. जय हिंद, जय भारत।